Hello everyone, my name is Amol More and welcome to our channel Solutions by Amol More. तो आज हम Intereference In Thin Film देखने जाने वाले हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है for the chapter optics in semester 1 of engineering applied physics. तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपके पास एक थिन फिल्म प्रेजेंट है ऐसे, ठीक है। ये थिन फिल्म का थिकनेस कुछ तो आप टी अज्यूम कर लीजिए, तो इसका थिकनेस let me से टी है, तो ये थिकनेस आ गया टी। और ये थिन फिल्म जो है ये ग्लास से बनी हुई है, तो इसके बीच का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आप म्यू अज्यूम कर लीजिए। तो बेसिकली ये थिन फिल्म के अंदर जो मटेरियल है ग्लास का, उसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है, थिकनेस टी है, एंड इसके बाहर एयर है। ओके, तो एक इंसिडेंट रे आपको ऐसे दिखाई देगा कि वो ऐसे गिर रहा है यहाँ पे at an angle of incidence I. तो होगा क्या, ये रिफ्लेक्ट होगा, उसके बाद यहाँ पे एक आप नॉर्मल बना लीजिएगा। तो ये मैंने नॉर्मल बना लिया ऐसे, ठीक है। तो ये आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया, ये भी एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया, because incidence और रिफ्लेक्शन का एंगल सेम होता है। फिर ये रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में ट्रांसमिट होगा, so it will bend towards the normal. तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे भी ये रे जो है ये रिफ्लेक्ट होने वाला है। डायरेक्शन ऑफ प्रोपेगेशन दिखा देता हूँ मैं, ये डायरेक्शन ऑफ प्रोपेगेशन है। तो यहाँ पे भी ये रिफ्लेक्ट होने वाला है, तो मैं एक काम करता हूँ यहाँ पे भी एक नॉर्मल बना लेता हूँ। तो एक्चुअली यहाँ पे आपका रे रिफ्रैक्ट हुआ है because उसने मीडियम चेंज किया है, रेयरर टू डेंसर मीडियम आया है। इसका मतलब क्या, यहाँ पे ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन आपको दिखाई दे रहा है और ये परपेंडिकुलर, ये अलग नॉर्मल है। तो यहाँ से भी ये जो लाइट रे है ये क्या हो जाएगा बेटा, रिफ्लेक्ट हो जाएगा कुछ ऐसे, ठीक है। ये सॉरी, ये कुछ सॉरी, ये सॉरी, ये कुछ ऐसे रिफ्लेक्ट हो गया, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है ये दोनों perpendicular to the parallel surfaces है, तो ये एंगल are है, तो ये भी एंगल are रहेगा अल्टरनेट एंगल्स टेस्ट की वजह से। ऑब्वियस सी बात है ये angle of incidence and angle of reflection same होता है, तो by symmetry you can say this is also angle R. Okay, तो इसका भी डायरेक्शन ऑफ प्रोपेगेशन दिखा देता हूँ। यहाँ से क्या होगा, ये वापस रिफ्रैक्ट होगा, बट ये डेंसर टू रेयरर मीडियम जा रहा है, hence it will bend away from the normal like this. Okay, इसके बाद ये वापस ये जगह से रिफ्लेक्ट होगा ऐसे, बराबर। तो ये जो दो पर्टिकुलर पॉइंट्स है यहाँ से ये रिफ्रैक्ट होने वाला है, bending away from the normal, because denser से रेयरर मीडियम जा रहा है, तो यहाँ पे भी ये bending away from the normal हो जाएगा। यहाँ पे डायरेक्शन ऑफ प्रोपेगेशन ये ऐसे है। ओके, तो ये आपका रिफ्लेक्टेड रे 1 है, ये आपका रिफ्लेक्टेड रे 2 है, ये आपका ट्रांसमिटेड रे टी वन है और ये आपका ट्रांसमिटेड रे टी टू है, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने आपको चार रेज दिखाए। कितने रेज दिखाए बेटा? चार रेज। ये पहला रिफ्लेक्टेड रे, ये दूसरा रिफ्लेक्टेड रे और ये पहला ट्रांसमिटेड रे और ये दूसरा transmitted ray. Basically on the same side जो होते हैं वो रिफ्लेक्टेड रेज होते हैं, ऑन the opposite side जो होते हैं वो ट्रांसमिटेड रेज होते हैं, ठीक है। सबको हम नेमिंग कर देते हैं ताकि आसानी हो जाए। रे ए बी आपका इंसिडेंट रे है, फिर वो पॉइंट सी पे रिफ्लेक्शन खाया, पॉइंट बी पे भी रिफ्लेक्शन खाया और सी डी ट्रैवल किया उसने। ओके, थोड़ा डी ऊपर की तरफ लिख देता हूँ। ओके, इसके बाद क्या हुआ, इसने यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये पॉइंट को एफ बोल देता हूँ, ठीक है। सो इस तरीके से पॉइंट सी पे भी एक ट्रांसमिटेड रे है, पॉइंट एफ पे भी ये ट्रांसमिटेड रे है। ये दोनों रेज आप पैरेलल मत अज्यूम कीजिएगा, ठीक है। ये दोनों रेज अलग से आएंगे, ये पैरेलल है ऐसा बिल्कुल अज्यूम नहीं करना। और similarly R one and R two को भी पैरेलल अज्यूम मत करना, ठीक है। ओके, ठीक। तो अभी हो क्या रहा है, ये दो रिफ्लेक्टेड रेज है, इन दोनों के बीच में सुपरपोजिशन होगा, मतलब इंटरफियरेंस होगा। अभी ये जो इंटरफेरेंस हो रहा है इसकी वजह से यहाँ पे कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा या फिर डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा, उसकी कंडीशंस हमें डिराइव करनी है। सिमिलरली ट्रांसमिटेड रे की वजह से ये जो दो रेज है इनकी वजह से भी इंटरफेरेंस होगा सुपरपोजिशन की वजह से, और यहाँ पे भी कंस्ट्रक्टिव और इंटरफेरेंस होने की कंडीशन हमें डिराइव करनी है। तो सबसे पहले हम कॉन्सेंट्रेट करते हैं रिफ्लेक्टेड रेज पे, ठीक है। तो रिफ्लेक्टेड रेज में अगर आप देखेंगे ray R one straight away B से ट्रैवल कर रहा है और रे are to ने बहुत ज़्यादा ट्रैवल कर लिया, बी टू सी ट्रैवल कर लिया, सी टू डी ट्रैवल कर लिया। तो जितना देर में इसने बी टू सी और सी टू डी ट्रैवल किया उतना देर में रे वन जो है इसने भी कुछ तो ट्रैवल किया है। तो उसके लिए हम डी से एक परपेंडिकुलर ड्रॉप कर देते हैं। Let me call this perpendicular as E. तो यहाँ पे ये मैंने डी ई आपको ड्रॉप करके दिखा दिया। इसकी वजह से हो क्या रहा है बेटा, जितने टाइम में रे टू बी सी और सी डी ट्रैवल कर रहा है उतने ही टाइम में रे वन बी ई ट्रैवल कर रहा है। अभी ध्यान से समझिएगा, कॉमन सेंस से बी सी और सी डी अगर डिस्टेंस देखा जाए तो वो बी से डेफिनेटली ज़्यादा है। इसका मतलब रे वन और रे टू में पाथ डिफरेंस है। क्या है बेटा, पाथ डिफरेंस क्या है, B C plus C D ज़्यादा है इसलिए B C plus C D minus B E, ये पाथ डिफरेंस है। बट हमें चाहिए ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस। तो ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस निकालने के लिए हम पर्टिकुलर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से मल्टीप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ optical path difference between rays R one and R two. Optical path difference Between rays R one and R two, ये रिफ्लेक्टेड रेज है हमारे। तो ये क्या आएगा, B C plus C D, ये तो नॉर्मल है, ठीक है, माइनस बी ई, बराबर जितने टाइम में रे टू बी सी और सी डी ट्रैवल करता है उतने टाइम में रे वन बी ई ट्रैवल करता है। बट बी सी और C D refractive index mu यानी ग्लास के अंदर ट्रैवल हुआ है या फिर कुछ भी मीडियम जो प्रेजेंट है थिन फिल्म में, और रिफ्रैक्टेड, रिफ्लेक्टेड रे वन जो है वो एयर यानी रेयरर मीडियम में ट्रैवल कर रहा है। एयर की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हम mu equal to one assume कर लेते हैं। तो बेसिकली होगा क्या, ये बी सी और सी डी म्यू से मल्टीप्लाई होगा because I want optical path difference, और बी सी और सी डी म्यू में ट्रैवल कर रहा है, एंड बी ई जो है वो वन से मल्टीप्लाई कर रहा because यहाँ वो एयर में से ट्रैवल कर रहा है। So that is our optical path difference between rays R one and R two. तो सबसे पहले तो हम बी सी और सी डी पे कॉन्सेंट्रेट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको सी एम नाम दे देता हूँ, ठीक है, ओके। अभी बी सी निकालना है मुझे, तो इन ट्रायंगल बी सी एम देखिए, सी एम जो है, C M this will be the thickness ना, सी एम अगर बोला जाए तो ये आपका थिकनेस है, और ये एडजेसेंट साइड हो गया और बी सी हाइपोटेनियस हो गया। तो ट्रायंगल बी सी एम में हम कॉस आर ले लेते हैं। तो in triangle B C M I will take cos R. तो कॉस आर कितना आएगा देखते हैं। एडजेसेंट, एडजेसेंट मेरा सी एम है, but C M is nothing but T and hypotenuse मेरा बी सी है, तो एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस आएगा टी अपॉन बी सी। तो फंडामेंटली ये आ गया T upon B C. So naturally आपके पास बी सी का वैल्यू आ रहा है बेटा टी अपॉन कॉस आर। अभी आपको दिख ही रहा है कि ये दोनों ट्रायंगल बी सी एम और सी डी एम दोनों कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल से, because ये रिफ्लेक्ट होके आ रहा है, ये दोनों एंगल्स कॉन्ग्रुएंट हो गए और ये दोनों 90 हो गए, और ये दोनों एंगल्स भी आप ज्योमेट्री से सेम दिखा सकते हैं। तो ये बी सी एम और सी डी एम अगर कॉन्ग्रुएंट है तो जितना आपका बी सी आ रहा है उतना ही आपका सी डी आएगा। So I can directly say B C is equal to C D is equal to T upon cos R. ठीक है, बहुत आसानी से हमने बी सी और सी डी को T upon cos R prove कर दिया है। तो बी सी और सी डी तो मिल गया हमें, टी भी पता है, आर भी पता है, तो बी सी सी डी की वैल्यू मिल गई। अभी बी पे कॉन्सेंट्रेट करते हैं, तो बी यहाँ पे है, सही बात है। तो अगर मैं कहूँ ये आई है तो ये वाला 90 माइनस आई हो जाएगा, because ये टोटल एंगल 90 है। अभी ये 90 माइनस आई है, ये 90 है, तो ये वाला पार्ट बेटा आई हो जाएगा, एंगल ऑफ इंसिडेंस आई। और मुझे चाहिए बी ई, तो ये देखिएगा बी डी जो है, ये डी को थोड़ा पास बना लेता हूँ, ये जो बी डी है ये एडजेसेंट साइड है और बी ई जो है, सॉरी बी डी जो है वो आई के लिए, आ, आई के लिए क्या कौन सी साइड हो जाएगी बेटा, हाइपोटेनियस हो जाएगी, सॉरी क्योंकि 90 के अपोजिट है। बी डी हाइपोटेनियस है और बी जो है वो अपोजिट है, सो अपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस मतलब साइन आई लेना पड़ेगा। So in triangle B D E upon sine I लेते हैं। चलो in triangle B D E हम लेंगे साइन आई, तो यहाँ पे लिख देता हूँ in triangle B D E, ठीक है, मैंने ले लिया sine I. Sine I is nothing but क्या होता है बेटा, sine I is nothing but opposite by hypotenuse. So opposite है बी और हाइपोटेनियस है बी डी, तो बी ई बाय हाइपोटेनियस है बी डी। तो मेरा जो बी ई है बेटा वो आ रहा है B D into sine I, okay. तो बट बी डी अगर देखा जाए तो बी डी जो है ये दो ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट है ना, बी सी एम और सी डी एम दोनों के दोनों कॉन्ग्रुएंट है, तो बी एम और एम डी दोनों सेम हो जाएंगे ना, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे बी एम और एम डी। तो बेसिकली बी डी की जगह टू बी एम लिख दो, तो बी डी की जगह मैं टू बी एम लिख दिया, तो यह आ गया two B M sine I. Also मुझे पता है कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू जो होता है वो sine I upon sine R होता है, तो साइन आई की जगह पे क्यों ना हम म्यू इंटू साइन are डाल दे, तो इस तरीके से ये हो जाएगा two B M mu sine R. ऐसा मैंने क्यों किया मैं बताता हूँ। ये देखो बी सी और सी डी को म्यू से मल्टीप्लाई किया है, तो बी को वन से मल्टीप्लाई किया है, तो बी के डेरिवेशन में भी म्यू आ जाए इसलिए मैंने ये किया है ताकि म्यू कॉमन आ पाए। अभी बी एम कितना आएगा, तो बी एम निकालना बड़ा ही आसान है। बी एम देखिए यहाँ पे है, बराबर बेटा, तो आर का वो अपोजिट साइड है और बी सी हाइपोटेनियस है, तो कॉस आर आप निकाल लीजिए B M upon B C in triangle B C M. तो in triangle B C M, in triangle B C M अगर आप कॉस आर लेते हैं तो वो आएगा अपोजिट, अपोजिट क्या था एक बार दिखा देता हूं मैं आपको, अपोजिट था बी एम अपॉन हाइपोटेनियस था B C, so B M upon B C, ठीक है, B M upon B C हो गया बेटा। बी एम कितना आ गया आपका, B C into cos R हो गया, सही है। बट बी सी आएगा हमने ऑलरेडी निकाल लिया है, एक सेकेंड ना, अपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस था ना, अपोजिट था बी एम और बी सी, सॉरी ये कॉस आर नहीं है, ये साइन are है, अपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस ये साइन are. एक बार वापस दिखा देता हूँ, यहाँ पे इस ट्रायंगल में आप आर के अपोजिट देखिए बी एम और हाइपोटेनियस देखिए B C, so sine R आएगा B M upon B C, opposite by hypotenuse, तो बड़े आसानी से आ गया ये opposite upon hypotenuse, B M upon B C. So B M equal to B C into sine R. But B C हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं। यहाँ पे देखिए बी सी आ गया था टी अपॉन कॉस आर, तो यहाँ पे आप लिख दीजिए बी एम की जगह पे T sine R upon cos R. Okay, तो आपको बी ई कितना था, two B M mu sine R, तो बी ई आपका आ गया two B M mu sine R, सही है। ये मैंने लिख दिया बी एम, ये लिख दिया टू, ये म्यू साइन आर. तो अगर ध्यान से देखिएगा तो ये two mu T sine square R upon cos R बन रहा है, यह आ गया मेरा बी ई। ठीक है, बी सी और सी डी मैंने ऑलरेडी निकाल लिया था। तो ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस जो है, ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस जो है between ray one and ray two, वो क्या आएगा, mu time B C plus C D minus one time B E, ये था राइट। तो B C plus C D कितना आएगा, T upon cos R, T upon cos R. तो यहाँ पे लिख देता हूँ mu into T upon cos R plus T upon cos R minus one into B हमने निकाल लिया है two mu two sine square R upon cos R. So two mu T sine square R upon cos R. तो ये यहाँ पे कितना हो रहा है, T plus T two, two mu T cos R denominator में minus two mu T sine square R upon cos R. तो यहाँ से हम क्या करेंगे, two mu T upon cos R common ले लेते हैं। तो ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस को हम क्या कर देते हैं, डेल्टा। ठीक है, हमने क्या कर दिया बेटा, डेल्टा। तो two mu T upon cos R हमने कॉमन ले लिया, क्या ले लिया, कॉमन। तो अंदर बचा one minus sine square R. तो ये हो गया two mu T upon cos R और ये हो गया one minus sine square R equal to cos square R. तो ये ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस कितना आएगा, cos R cos R cut के two mu T cos R, ये आ गया आपका ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस। तो हमें तो निकालना है इफेक्टिव ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस। क्या निकालना है बेटा, इफेक्टिव ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस। थोड़ा लॉजिक लगाते हैं हम कि यहाँ पे देखिए रे वन जब ट्रैवल करता है, तो रे वन जब ट्रैवल करता है ऐसे, तो प्रॉब्लम क्या हो रही है, वो यहाँ पे डेंसर बाउंड्री है, डेंसर बाउंड्री से रिफ्लेक्ट किया, तो रे वन का जो क्रेस्ट है वो ट्रफ बन जाएगा और ट्रफ है वो क्रेस्ट बन जाएगा। ठीक है, बट रे टू कहाँ पे रिफ्लेक्ट हो रहा है, पॉइंट सी पे। बट ये पॉइंट सी वाली बाउंड्री रेयरर बाउंड्री है, ये वाली डेंसर बाउंड्री है और ये वाली रेयरर बाउंड्री है। डेंसर बाउंड्री क्यों, इसके आगे डेंस मटेरियल है, और ये वाली रेयरर बाउंड्री क्यों, इसके आगे रेयर मटेरियल है, मतलब एयर है। तो फंडामेंटली क्या हो रहा है, पॉइंट सी पे कोई क्रेस्ट या ट्रफ का चेंज नहीं होगा because यहाँ पे रेयरर बाउंड्री है, एयर है, तो ये लाइट रे सीधा सीधा ट्रैवल करेगा विदाउट एनी चेंज।
बट ये पॉइंट बी पे क्या हो गया, डेंसर बाउंड्री की वजह से क्रेस्ट ट्रफ और ट्रफ क्रेस्ट बन जाएगा, वो दब जाएगा। इसकी वजह से जब भी क्रेस्ट का ट्रफ बनता है या ट्रफ का क्रेस्ट बनता है तो आपका जो पाथ डिफरेंस है वो कितना इंट्रोड्यूस हो जाता है बेटा, लैम्डा बाय टू इंट्रोड्यूस हो जाता है। और यहाँ पे रे टू में कोई एडिशनल पाथ डिफरेंस नहीं आ रहा। So total additional path difference आपका कितना आ रहा है, lambda by two. So effective optical path difference अगर आपको निकालना है तो वो two mu T cos R plus minus lambda by two, जो कि पॉइंट बी पे रिफ्लेक्शन होने की वजह से हुआ। तो आप प्लस भी लिख सकते हैं, माइनस भी लिख सकते हैं, that totally depends upon you. तो ये वाला फंडा जो है ये रे वन और रे टू के बीच का इफेक्टिव ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस है। तो अभी हम देखते हैं कि कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए कौन सी कंडीशन आएगी। तो यहाँ पे लिख देता हूँ कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए हमने पढ़ा था कि आपका जो पाथ डिफरेंस होता है that should be N lambda. तो हमने पाथ डिफरेंस लिया है two mu T cos R plus minus lambda by two equal to N lambda. तो मैं फिलहाल चलो माइनस अज्यूम कर लेता हूँ, कुछ भी अज्यूम कर सकते हैं। तो two mu T cos R equal to N lambda plus lambda by two. तो इस तरीके से two mu T cos R is equal to lambda by two common ले लिया, तो two N plus one lambda by two. यह आ गई आपकी कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए कंडीशन। बड़ी ही सिंपल सी कंडीशन है। तो जब हम ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में पढ़ते हैं कंस्ट्रक्टिव के लिए कंडीशन एन लैम्डा थी, बट थिन फिल्म में कंडीशन क्या आई, उसके अपोजिट I, two N plus one lambda by two, यानी odd multiple of lambda by two. Same हम करेंगे डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए। तो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, तो जैसे मैंने कहा है आपको कि मैं माइनस लैम्डा बाय टू ले रहा हूँ, delta should be equal to two M plus one lambda by two. ये डेल्टा हमारा कितना आया है, two mu T cos R minus lambda by two equal to two M plus one lambda by two. तो इस तरीके से आपका two mu T cos R कितना आ गया, two M plus one lambda by two plus lambda by two. तो यहाँ पे two mu T cos R कितना आ रहा है हमारा, two M plus two lambda by two. Two common ले लो तो एम प्लस वन लैम्डा हो जाएगा। तो मैं क्या करता हूँ, टू कॉमन ले लेता हूँ। तो टू कॉमन ले लिया, अंदर एम प्लस वन हो गया, ये लैम्डा बाई टू हो गया, यहाँ से टू कॉमन लिया तो ये टू ये टू कट गया, तो two mu T cos R. So देखिएगा basically M plus one is an integer ना, तो इंटीजर को एन बोल देते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, एन लैम्डा। तो two mu T cos R is equal to N lambda. ये अपनी कंडीशन है डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए In Thin Film. तो डिस्ट्रक्टिव के लिए हमने कंडीशन ट्वेल्थ में पढ़ी थी two M plus one lambda by two, but यहाँ पे हम थिन फिल्म पढ़ रहे हैं ना, तो थिन फिल्म में कंडीशन क्या आ गई, उसके exactly opposite, two mu T cos R equal to N lambda. तो इस तरीके से जब भी एक थिन फिल्म पे एक लाइट रे इंसिडेंट होता है तो उसके दो रिफ्लेक्टेड रेज आते हैं R one and R two, वो एक दूसरे के साथ सुपर इम्पोज करके इंटरफेरेंस पैटर्न बनाते हैं। तो वो जो इंटरफेरेंस पैटर्न होता है वो कंस्ट्रक्टिव भी हो सकता है, डिस्ट्रक्टिव भी हो सकता है। That totally depends upon the effective optical path difference between them. And उसके लिए कंडीशन क्या है कंस्ट्रक्टिव के लिए, two mu T cos R should be two N plus one lambda by two. Mu glass का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है या फिर जो भी मटेरियल रहेगा थिन फिल्म में, और R is the angle of refraction. और डिस्ट्रक्टिव के लिए क्या है, two mu T cos R equal to N lambda. तो हम Thin Film Intereference Part 1 में रिफ्लेक्टेड रेस का जो रिफ्लेक्टेड रेस का इंटरफेरेंस पैटर्न पढ़ चुके हैं और उसकी कंडीशंस डिराइव कर चुके हैं। इसके पार्ट टू में हम इसके ट्रांसमिटेड रेस का इंटरफेरेंस पैटर्न डिसाइड करेंगे कि उसका डेरिवेशन क्या आएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। वेट कीजिए पार्ट टू का, जहां पे मैं ट्रांसमिटेड रेस का इंटरफेरेंस पैटर्न का कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए कंडीशंस डिराइव करूंगा। This is Amol More saying bye bye to you for now. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में विथ द नेक्स्ट डेरिवेशन।